नमस्कार, आप देख रहे हैं KKR NEWS. मैं हूं आपके साथ कंचन सिंह राजपूत। आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
जबलपुर में स्वास्थ्य विभाग ने पैथोलॉजी की जांच के लिए उड़नदस्ता दल बनाया है, जिसने रामपुर स्थित एक कलेक्शन सेंटर पर छापा मारा है, जहां तीन लोगों का नाम दर्ज था और मौके पर मौजूद कर्मचारियों ने जब जानकारी मांगी गई तो पता चला कि वह कलेक्शन सेंटर पैथकेयर के नाम से संचालित है, जो कि मार्बल सिटी अस्पताल के बेसमेंट में संचालित है। इसके बाद टीम मार्बल सिटी अस्पताल गई और पैथकेयर से सीएमएचओ की रजिस्ट्रेशन मांगा। हैरानी की बात यह है कि पिछले 4 साल से संचालित पैथकेयरलैब्स सीएमएचओ कार्यालय में रजिस्टर्ड नहीं है और इसके अलावा वे 30 से ज़्यादा कलेक्शन सेंटर चला रहा है। मार्बल सिटी अस्पताल संचालक का कहना है कि उनका पैथकेयर के साथ आउटसोर्स एजेंसी के रूप में एक एग्रीमेंट है, अगर वह बाहर कलेक्शन करता है तो उसको हम नोटिस देंगे। जांच में कुल निकलकर पैथकेयरलैब्स में 30 से ज़्यादा कलेक्शन सेंटर का नाम सामने आए हैं, जिन्हें कि वे pickup point side club collection centre अलग अलग नामों से चला रहे थे। तत्पश्चात जांच अधिकारी डॉक्टर के वर्मा ने तत्काल प्रभाव से रामपुर स्थित कलेक्शन सेंटर के साथ साथ पैथकेयर बंद करने के निर्देश दिए हैं। इस विषय में अस्पताल प्रशासन से भी बात की गई है और नए मापदंडों के अनुसार उनकी भी जांच की जा रही है। गौरतलब है कि स्वास्थ्य विभाग के संयुक्त संचालक ने भी सभी पैथोलॉजी सेंटर्स की जांच करने और बिना रजिस्ट्रेशन के संचालित पैथोलॉजी पर कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं। जबलपुर से वाजिद खान की रिपोर्ट।
पिछले दो तीन सप्ताह से हमारे संभाग में, विशेषकर जबलपुर में, जो कलेक्शन सेंटर्स हैं पैथोलॉजी लैब्स के, उसकी जांच की जा रही है और जो मापदंड के अनुसार नहीं है उन पर कार्यवाही हो रही है। कोई भी कलेक्शन सेंटर्स को सीएमएचओ द्वारा रजिस्ट्रेशन प्राप्त करना है, ये मापदंड हम लोगों ने निर्धारित कर दिए हैं और ये कलेक्शन सेंटर्स किसी भी पैथोलॉजी लैब से कनेक्ट होके और सैंपल लेकर मालूम नहीं किस तरह की जांच करते हैं, ये शिकायतें लगातार प्राप्त हो रही थी और कुछ हम लोगों ने कलेक्शन सेंटर्स बंद किए हैं पिछले दो हफ्ते में। आज भी रामपुर क्षेत्र में एक कलेक्शन सेंटर लिखा तो है मार्गरेट पैथोलॉजी, लेकिन उसके बोर्ड पर एसआरएल, थायरोकेयर और पैथ केयर, ये तीन बड़ी लैबों के नाम लिखे हैं कि ये उसका कलेक्शन सेंटर है। हमारी टीम जब वहाँ पर पहुँची और जब उन्होंने एसआरएल की मेन लैब से बात करी तो उनका कहना था ये हमारा कलेक्शन सेंटर नहीं है। थायरोकेयर ने भी फ़ोन पर बताया कि ये उनका भी कलेक्शन सेंटर नहीं है। केवल पैथ केयर ने ये बताया कि ये उनका कलेक्शन सेंटर है, लेकिन वो पंजीकृत नहीं था। तो हमारी टीम फिर ये जो पैथ केयर लैब है, जो एक बड़े चिकित्सालय में कार्य कर रही है, वहाँ पर जाकर जब उस लैब की जांच की तो उस लैब का भी सीएमएचओ कार्यालय से कोई पंजीकरण नहीं है। पिछले 4 साल से ये लैब चल रही है, जबकि हर पैथोलॉजी लैब का सीएमएचओ के यहाँ से पंजीकरण अति आवश्यक है। तो वो कलेक्शन सेंटर को तुरंत सील कर दिया गया है। कलेक्टर सर के निर्देश हैं कि इस तरह के कोई भी सेंटर से यदि मिलते हैं तो एफआईआर की कार्यवाही भी करनी है। पैथ केयर जो एक बड़े चिकित्सालय में कार्यरत है, उन्हें भी आज नोटिस जारी कर दिया गया है और चिकित्सालय जो अस्पताल है उसके मैनेजमेंट ने भी उसे एक नोटिस दिया है कि बिना इस तरह से पंजीकरण के आप 4 साल से हमारे परिसर में ये लैब कैसे चला रहे हैं, क्योंकि ये मान लिया जाता है कि इतनी बड़ी लैब है तो उसका पंजीकरण होगा। तो हम लोगों ने भी लेटर जारी किया है, यदि उसमें उपयुक्त जवाब नहीं मिलेगा तो उस बड़ी लैब को भी हम सील कर देंगे।
मार्बल सिटी हॉस्पिटल का भी नाम आ रहा है।
जी, ये वही है जो लैब मैंने आपको बताया, ये उसी जगह कार्यरत है और अस्पताल प्रबंधन ने भी उसको नोटिस जारी कर दिया है, अभी मुझे जानकारी मिली है और हमारे सीएमएचओ ऑफिस से भी नोटिस जारी हुआ है जिसका 2 दिन में जवाब देना है, अन्यथा उसको सील कर दिया जाएगा और अभी उसको कार्य करने से हम लोगों ने मना कर दिया है।
जिल जिले में ऐसी लगभग कितनी लैब चल रही होंगी?
देखिए, जहाँ तक पंजीकृत का सवाल है तो केवल 63 पैथोलॉजी लैब पंजीकृत है जबलपुर ज़िले में, लेकिन अपंजीकृत लैब भी बहुत कार्य करती रहती हैं। मेरा सिर्फ जनता से यही अनुरोध है कि देखिए, हमारी टीम हर गली मोहल्ले में नहीं जा पाती है, तो यदि आपके आसपास कोई पैथोलॉजी लैब कार्य कर रही है, कोई पैथोलॉजी लैब के पास कोई पैथोलॉजी लैब कार्य कर रही है, कोई पैथोलॉजी लैब का कलेक्शन सेंटर कार्य कर रहा है, तो आप खुद भी जाकर वहाँ वेरीफाई कर सकते हैं कि यदि कोई कलेक्शन सेंटर है तो उससे आप पूछ सकते हैं ये कौन सी लैब का कलेक्शन सेंटर है। उसका फ़ोन नंबर आप मांग के उस लैब से संपर्क कर सकते हैं कि ये आपका कलेक्शन सेंटर है क्या, उसके लिए अथराइजेशन लेटर लगता है, वो अथराइजेशन लेटर वहाँ होना चाहिए, बिना उसके नहीं चल सकता। वहाँ डीएमएलटी योग्यताधारी टेक्नीशियन होना चाहिए और कलेक्शन सेंटर में किसी भी तरह के टेस्ट नहीं किए जा सकते, इसलिए वहाँ कोई मशीन भी नहीं होना चाहिए। तो ये सब चीज़ें हैं। तो हम लोग अनुरोध करते हैं आम जनता से भी कि हमारा सहयोग करें, जिससे इस तरह की अवैध पैथोलॉजी और कलेक्शन सेंटर्स को हम लोग नियंत्रित कर पाएँ।
इनके विरुद्ध कार्रवाई जारी रहेगी।
बिल्कुल जारी रहेगी। एक टीम हमने सिर्फ विशेष रूप से इसी में बना दी है और बहुत अच्छे से वो कार्य कर रही है और काफ़ी सेंटर्स की जांच उन्होंने की है और अनियमितताएं पाई हैं और उसको सील किया है।
अभी के लिए बस इतना ही। हमारे चैनल में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।